गुरु गोविंद दो खड़े, काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने, गोविंद दियो बताए, कबीरा गोविंद दियो मिलाए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtas way में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में श्री हरि विष्णु जरूर लिखे। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे गुरु पूर्णिमा। तो गुरु पूर्णिमा से संबंधित बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें, जिसको कि आषाढ़ पूर्णिमा, गुरु पूर्णिमा, व्यास पूर्णिमा के नाम से हम जानते हैं। तो पूर्णिमा के दिन हमें किन किन बातों का ध्यान रखनी है, पूर्णिमा का व्रत हमें कब करनी है, पूर्णिमा तिथि कब से प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, श्री सत्यनारायण भगवान जी की कथा हमें कब कहनी है या कहलवानी है, श्रृंगार करें या ना करें, सिंदूर लगाएं या ना लगाएं, पूर्णिमा के दिन और कौन-कौन सी गलतियां हमारे द्वारा नहीं होनी चाहिए, कौन-कौन से कार्य अनिवार्य हमें जरूर करनी चाहिए, इसी प्रकार के बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और सभी महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं, गुरु पूर्णिमा, जिसको कि हम व्यास पूर्णिमा के नाम से भी जानते हैं, चारों वेदों के ज्ञानी वेद व्यास जी का उस दिन जन्म उत्सव भी हम मनाते हैं गुरु पूर्णिमा के दिन, ठीक है। तो इसलिए पूर्णिमा जो है अपने में बहुत अधिक महान मानी गई है। तो पूर्णिमा के दिन के क्या नियम विधि है, थोड़ा बहुत तो आप लोग को आइडिया है, होगा ही, हर महीने में पूर्णिमा तिथि आती है और अमावस्या तिथि, फिर भी आपको कुछ जो ऐसे महत्वपूर्ण बातें हैं जो आपको जानना बिल्कुल जरूरी है। तो आपको बता दूं कि आषाढ़ पूर्णिमा, जिसको आषाढ़ी पूर्णिमा, व्यास पूर्णिमा के नाम से जानते हैं, और उस दिन हम वेद व्यास जी की भी पूजा अर्चना करते हैं। और आप अपने घर में पूर्णिमा के दिन ऐसा माना जाता है कि चंद्रदेव की पूजा करते हैं। चंद्रोदय का समय क्या है वो भी मैं आगे आपको बता दूंगी। तो उस दिन हम जो है चंद्र देवता की पूजा करते हैं और पूर्णिमा के दिन श्री सत्यनारायण भगवान जी की कथा अपने घर हम लोग कहलवाते हैं, कथा सुनते हैं, खुद से कहते भी हैं और विष्णु भगवान माता लक्ष्मी की हम पूजा करते हैं विधि विधान से। तो पूर्णिमा के दिन सबसे महत्वपूर्ण होता है कि अगर आप किसी भी पवित्र नदी में जाकर स्नान करें, पूर्णिमा और अमावस्या के दिन यही नियम विधि है कि आपके आसपास अगर नदी सरोवर है तो जरूर जाकर उसमें हमें स्नान करनी चाहिए, सूर्य देव को जल देनी चाहिए। उसके बाद अपने यथासंभव जितना आपसे बन पड़ता है आपको जो है दान करनी चाहिए, क्योंकि पूर्णिमा और अमावस्या तिथि दान के लिए बहुत अधिक सर्वश्रेष्ठ तिथि मानी गई है, महान मानी गई है।
ठीक है, अगर आप नहीं जा पाते हैं तो आप लोग अपने घर के पानी में, जल में, गंगा जल मिश्रित जल से भी आप लोग स्नान कर सकते हैं। लेकिन वही कुछ लोगों का कमेंट्स आ रहा था कि दीदी गंगा जल तो शुद्ध होता है, पवित्र होता है, तो हम स्नान के मतलब जल में मिलाएंगे, फिर वो ड्रेन में जाएगा पानी, जो गंगा जल है तो जाएगा तो हमारे ऊपर दोष लगेगा, क्या ये सही है? तो देखिए गंगा जल जो है ना पवित्र है, उसको आप ड्रेन में डाल दीजिए या कहीं कूड़े कचड़े में डाल दीजिए या कुछ भी डाल दीजिए, लेकिन इतना नहीं बचाते हैं। आप गंगा जल जो है अपने स्नान के जल में मिलाकर आप लोग स्नान कर सकते हैं। वो ड्रेन में बह कर भी जाता है तो आपके ऊपर कोई दोष नहीं लगेगा। ये सब चीज़ें अपने अंदर से निकाल दीजिए, क्योंकि गंगा जो है ना बहुत अधिक पवित्र है, वो कहीं भी रहेंगी वो पवित्र ही रहेंगी, तो आपके ऊपर दोष नहीं लगता। ये नियम है, घर में भी हर हर गंगे बोलते हुए हमें स्नान कर लेनी चाहिए। एक एक बातों को ध्यान से समझिएगा। उसके बाद आपको क्या करनी है कि आप जो है पीला वस्त्र पूर्णिमा के दिन अगर हो सके तो विष्णु भगवान का प्रिय रंग है पीला वस्त्र ही धारण करके हमें पूजा करनी चाहिए। आप जो है अलग से चौकी लगाकर भी पूजा कर सकते हैं या अपने मंदिर में विधि विधान से भी पूजा कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद से पीला भोग, आप जो भी पीला चंदन, ये तो बताने वाली चीज ही नहीं है। विष्णु भगवान माता लक्ष्मी को प्रसन्न करना तो पीले चीज विष्णु भगवान के लिए और माता लक्ष्मी के लिए जो भी फूल पुष्प वगैरह अगर लाल आपको मिल जाता है तो जरूर आप जो है माता को चढ़ा सकती हैं। भोग की रह गई बात तो पूर्णिमा के दिन खीर पूड़ी बनाई जाती है। खीर और पूड़ी आप देख लीजिएगा, अगर पूड़ी नहीं भी बनाते हो तो खीर तो जरूर बनाकर विष्णु भगवान को हम भोग लगाते हैं। भोग में तुलसी पत्र हमें जरूर डालनी चाहिए। तो यही सब कार्य हम पूर्णिमा के दिन करते हैं। अगला कार्य हमें क्या करनी कि गंगा जल मिश्रित जल से अपने घर में, पूरे घर में आपको छिड़काव करनी चाहिए, क्योंकि ये पूर्णिमा जो है बहुत महान पूर्णिमा है, तो ये भी कर सकते हैं। और अपने मुख्य द्वार पर आप लोग दो दीपक दोनों तरफ प्रज्वलित करके रख सकते हैं, शाम को भी रख सकते हैं या सुबह में जब आपसे बन पड़ता है आप लोग रख लीजिएगा। स्वास्तिक भी बना सकते हैं, बीच में मत बनाइएगा, किसी का पैर ना पड़े, क्योंकि लक्ष्मी माता के स्वागत के लिए हम स्वास्तिक वगैरह अपने मुख्य द्वार पर भी बना सकते हैं या नीचे दोनों साइड पर फूलों से भी बना सकते हैं या कुमकुम चंदन से। तो सबसे पहले जान लीजिए कि पूर्णिमा कब है। 2024 में पूर्णिमा जो है आषाढ़ी पूर्णिमा, जिसको आषाढ़ पूर्णिमा भी कहते हैं, व्यास पूर्णिमा भी कहते हैं, 21 जुलाई को है। दिन है रविवार। तो उस दिन ध्यान रखिएगा अनजाने में भी आप लोग पीपल वृक्ष की पूजा ना करें। नियम तो है कि अमावस्या और पूर्णिमा के दिन पीपल वृक्ष की पूजा करनी चाहिए, क्योंकि सभी देवी देवताओं का निवास स्थान पीपल वृक्ष को मानते हैं, ठीक है। ब्रह्मा विष्णु महेश लक्ष्मी माता सभी का वो निवास स्थान है।
लेकिन आप लोग मत कीजिएगा, क्योंकि इस बार 21 तारीख को हम व्रत की भी पूर्णिमा करेंगे। श्री सत्यनारायण भगवान की कथा भी हम उसी दिन कहलवाएंगे। स्नान दान की पूर्णिमा भी 21 जुलाई को ही है, दिन है रविवार। तो आपको पीपल वृक्ष की पूजा नहीं करनी है, तुलसी माता की पूजा नहीं करनी है। पूजा दूर से धूप दीप दिखा सकते हैं, स्पर्श नहीं किया जाता, जल नहीं डाला जाता रविवार के दिन। इस बात का पक्का ध्यान रखिएगा, क्योंकि हमारे ध्यान से निकल जाता है, हम रविवार के दिन भी ये सब कार्य कर लेते हैं। आप शनिवार के दिन ही आप लोग तुलसी पत्र तोड़ कर रख लीजिएगा, या गिरा हुआ पत्र जो है पत्ता उठाकर धोकर और आप जो है खीर में डाल सकते हैं। खीर जरूर बनाइएगा पूर्णिमा के दिन। ऐसे ही हमारे घर में हर दो चार दिन पे खीर बनते रहता है, लेकिन उस दिन जरूर बनाइएगा। ये हो गया। और भगवान को भोग लगाकर हम जो है पूजा पाठ करके जो व्रत नहीं रखेंगे ये सब कार्य करेंगे। रात को भी आप लोग खीर बना सकते हैं, दिन में ही जरूरी नहीं है। लेकिन जिनके यहाँ विष्णु भगवान का कथा वगैरह कहलवाया जाता है, श्री सत्यनारायण भगवान का, तो वो तो बनाकर दिन में ही भोग लगाकर और ब्राह्मण को खिलाया जाता है। हम लोग खिलाते हैं अगर घर में कथा कहलवाते हैं तो उसके बाद सब परिवार खाते हैं। और जो लोग व्रत रखते हैं वो शाम को पूरे दिन निर्जला भी कुछ लोग व्रत रखते हैं, कुछ लोग फलाहारी भी व्रत रखते हैं पूर्णिमा का, और शाम को चंद्रदेव को अर्घ देने के बाद ही अपना व्रत खोलते हैं। तो आप फलाहार से भी व्रत अपना खोल सकते हैं या कुछ मीठा खाकर भी कुछ लोग व्रत खोलते हैं। तो आप लोग किस प्रकार से व्रत खोलती हैं आप लोग अपना देख लीजिएगा। तो यही सब कार्य हम पूर्णिमा के दिन करते हैं। और ध्यान रखनी है कि उस दिन आपके द्वारा किसी भी प्रकार का अपमान ना हो, भिक्षुक भिखारी बच्चों का मतलब ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। देखिए जो व्रत रखते हैं उन्हें तो और भी अधिक ध्यान रखनी चाहिए कि हमारे द्वारा किसी प्रकार का पाप ना हो। ये हो गया। अब चलिए आगे जान लेते हैं कि पूर्णिमा के दिन हमें क्या सिंदूर लगानी चाहिए या नहीं लगानी चाहिए। हर व्रत में आप लोग पूछते हैं। तो देखिए पूर्णिमा के दिन एक तो रविवार है, तो कोई भी चीज़ आपको जैसे सुहाग की चीज़ें आपको इस्तेमाल के लिए भी नहीं निकालनी चाहिए। खरीद सकते हैं मजबूरी में, लेकिन मत निकालिएगा। दूसरा कार्य क्या है, पीपल में हमें जल नहीं डालनी है, न तुलसी माता की पूजा करनी है। दूर से आप लोग कर सकते हैं, लेकिन पीपल वृक्ष की पूजा तो दूर से भी ना करें, क्योंकि लक्ष्मी का निवास रविवार के दिन और मंगलवार के दिन माना जाता है, तो मत कीजिएगा। अगला कार्य क्या है, पूर्णिमा के दिन हमें अगर बहुत जरूरत ना पड़े तो बाल मत धोइएगा, बाल नहीं का धोते हैं, कटवाते भी नहीं हैं, और उसके बाद से नाखून वगैरह हमें नहीं काटनी चाहिए। सिंदूर की रह गई बात, तो देखिए अगर आप पूर्णिमा का व्रत आप लोग रखें तो आप लोग सिंदूर लगा सकते हैं। पहले अपने आंचल में लगा लीजिएगा और उसके बाद से वही जो उंगली है अपने मांग में आप जितनी बार सिंदूर लगाना तीन बार पांच बार आप लोग दो बार लगा लीजिएगा। लेकिन सिंदूर पूर्णिमा के दिन नहीं लगाया जाता, अमावस्या के दिन लगाया जाता है। तो आप देख लीजिएगा, अगर व्रत है तो आप लोग सिंदूर लगा सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर जिनको ज़रूरत है तो लिक्विड सिंदूर भी आप लोग लगा सकते हैं, लाल वाला, पीला वाला ना लगाएं तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि रविवार का भी दिन है। ये क्लियर हो गया। और बाकी जो व्रत रखे हैं उन्हें जैसे पैरों महावर वगैरह लगा लेनी चाहिए। बाकी श्रृंगार आप लोग कर सकते हैं, कंघी वगैरह भी कर सकते हैं, बिल्कुल चिंता वाली बात नहीं है। केवल धोइएगा मत और नेल वगैरह नहीं काटनी चाहिए। पुरुषों से बचे तो सेविंग वगैरह भी नहीं करवानी चाहिए। अगर ज़रूरत ना पड़े तो मत कीजिए, पड़ता है तो कर लेंगे, कोई बात नहीं, क्या करेंगे, इमरजेंसी में करना पड़ेगा। तो यही सब कार्य हम पूर्णिमा के दिन करते हैं। और अगला कार्य आपको क्या करनी है कि गुरु पूर्णिमा, जिसका नाम ही है, आपको मालूम ही है, तो अगर आपने दीक्षा लिया हुआ है या आपके कोई गुरु जी हैं जिससे कि हम सिख होते हैं, हम लोग में कहते हैं कि सिख होना बोलते हैं, किसी भी विवाह शादी से पहले पहले सिख हुआ जाता है, जैसे बच्चे का शादी करना हो या जनेऊ संस्कार करना हो, उपनयन संस्कार, तो उसके पहले बिना सिख हुए आप ये सब कार्य नहीं कर सकते हैं। तो उस दिन गुरु पूर्णिमा के दिन आप ये भी कार्य कर सकते हैं। अगर आपके गुरु जी कहीं दूर रहते हैं तो आप उनको फ़ोन करके उनका आशीर्वाद भी ले सकते हैं और उस दिन आप लोग गुरु बना भी सकते हैं। और अगला कार्य क्या है कि देखिए, गुरु पूर्णिमा के दिन ही अच्छे से साफ सफाई वगैरह आप लोग कर लीजिएगा। इसलिए ये पूर्णिमा जो है श्रेष्ठ भी मानी गई है, क्योंकि इसके अगले दिन से सावन जो है, सावन का महीना शुरू हो जाता है, जो कि शिव जी को समर्पित है। तो इसलिए आप लोग जो है जितनी भी साफ सफाई वगैरह है पूर्णिमा के दिन भी कर सकते हैं या उसके एक दिन पहले भी कर सकते हैं, सावन के लिए तैयारी कर सकते हैं। तो सावन अगले दिन 22 तारीख से शुरू हो रहा है और 21 तारीख को हम पूर्णिमा का व्रत भी रखेंगे, दिन रविवार को। सभी चीज़ बता ही चुकी हूँ। और जितने भी दान वगैरह स्नान वगैरह आपको करना है 21 जुलाई को ही कीजिएगा। और अगला कार्य आपको क्या करनी है, जो लोग भी स्नान वगैरह, देखिए अगर समय है तो मुहूर्त में भी आप लोग कर सकते हैं, समय नहीं है तो आप लोग पूरे दिन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ब्रह्म मुहूर्त में ही हमें स्नान करनी चाहिए पूर्णिमा के दिन। तो स्नान का शुभ मुहूर्त क्या है, सुबह चार बजकर तीन मिनट से लेकर और चार बजकर सैंतालीस मिनट तक सुबह में आप लोग स्नान कर सकते हैं। अगर नहीं पॉसिबल हो पाता है, नहीं हो पाता है, समय नहीं है, तो ठीक है, उसके आगे भी आप लोग कर सकते हैं। लेकिन शुभ मुहूर्त चार बजकर तीन मिनट से चार बजकर सैंतालीस मिनट तक है। सभी बातें ध्यान से समझ लीजिएगा। और दोस्तों आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर वीडियो पसंद आता है तो चैनल को पक्का सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अब चलिए आगे जान लेते हैं पूर्णिमा तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, चंद्र उदय का समय क्या है। तो आपको बता दूं कि पूर्णिमा तिथि जो है 20 जुलाई से शाम को जैसे प्रारंभ हो रही है छः बजे के आसपास पूर्णिमा तिथि शुरू हो रही है छः बजे शाम को, और 21 जुलाई को दिन रविवार को पूर्णिमा तिथि समाप्त हो रही है तीन बजकर सैंतालीस मिनट पर। तो उदया तिथि को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि 20 तारीख को पूर्णिमा शाम को लग रही है, पूरे दिन पूर्णिमा तिथि नहीं है, इसलिए कुछ लोग सोचेंगे कि व्रत उस दिन ही कैलेंडर में भी दिया है, उस दिन ही व्रत है, लेकिन उस दिन पूर्णिमा तिथि देर से लगने की वजह से आप 21 तारीख को ही व्रत कर सकते हैं, ठीक है। और 21 तारीख को सभी कार्य 21 जुलाई को करनी है, दिन रविवार को। ये हो गया। चंद्र उदय का समय है शाम को सात बजकर तीस मिनट पर आप लोग जो है चंद्रदेव को अर्घ देकर अपना व्रत खोल सकते हैं। सारी बातें क्लियर हो गई। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था, फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। धन्यवाद।